Good afternoon to all of you. मैं Abhinay Singh, Ims children academy का प्रबंधक, जो कि भीटी मिस्र में स्थित है। मैं आज आप लोग को एक टॉपिक है रैशनल नंबर, रैशनल नंबर के बारे में बताने जा रहा हूँ। आप उसको समझने का प्रयास करिए कि रैशनल नंबर होता क्या है। सबसे पहले मैं आपको उसकी इंग्लिश की डेफिनेशन बताता हूँ कि इंग्लिश की डेफिनेशन रैशनल नंबर में होती क्या है। ओके, तो listen carefully. A rational number is a number which can be expressed in the form of P upon Q, P upon Q, where P and Q are integer, where P and Q are integer and Q is not equal to 0. अब आप इसको हिंदी में समझने का प्रयास करें। रैशनल नंबर का मतलब होता है परिमेय संख्या। परिमेय संख्या किसे कहते हैं? तो रैशनल नंबर उसे कहते हैं जो P अपॉन Q के रूप में हो, मतलब बटे के रूप में हो। जैसे हमने कहा तीन बटा दो, three upon two. But condition, condition है उसमें। क्या कंडीशन है कि जो P अपॉन Q है, P और Q दोनों नंबर क्या होने चाहिए? इंटीजर होने चाहिए। दोनों क्या होने चाहिए? इंटीजर होने चाहिए। P and Q both are integer, both are integer, दोनों पूर्णांक होने चाहिए। एंड और तीसरी बात क्या है कि Q की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, मतलब जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। जब ये तीनों कंडीशन, जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करेंगी तो ही हम उस नंबर को रैशनल नंबर कह सकते हैं। कौन-कौन सी तीन कंडीशन है मैं आपको फिर से बताता हूं। पहला, वो P अपॉन Q के रूप में होना चाहिए। दूसरा, P और Q दोनों इंटीजर होने चाहिए। एंड थर्ड, Q की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। मैं आपको कुछ इसके एग्जांपल्स देता हूं, जैसे five upon two is our example of rational number. Five upon two fraction के रूप में है, P अपॉन Q के रूप में है। फाइव और दोनों, अ, टू इंटीजर हैं और जो डिनोमिनेटर है वो टू है, जीरो नहीं है। तो ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई किए, इसलिए ये रैशनल नंबर है। अगर हम यही बोल देते थ्री अपॉन जीरो तो then it is not a rational number, ये रैशनल नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि टू, और हमने जो बोला थ्री अपॉन जीरो, तो डिनोमिनेटर यहां पर जीरो हो गया, बट हमारे कंडीशन में है कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। That's why three upon zero is not a rational number. Minus five upon hundred is also a rational number. Minus three hundred forty three upon seven is also a rational number.
But root three upon two is a rational number और not? Root three upon two is a rational number और not? Root four upon five is a rational number और not? Root ten is a rational number और not? Fifteen is a rational number और नॉट? ये जितना क्वेश्चंस मैंने आपको उससे पूछा है, इसका आंसर आप कमेंट में लिख के इसका आंसर जरूर दीजिए। मैं वहां पर आपको रिप्लाई करूंगा कि करेक्ट है कि इनकरेक्ट है। Okay, thank you.